ब्रेकिंग खबर है बड़ी खबर है सच्चा खिड़ा गाउं के पास एक जो प्रैवेट बस थी वो एक आटो पर चड़ गई है जिसके बाद दो लोगों की इस हादसे में मौत हो गई है जिसकी लाइव तस्वीरें आपको नियूजलाइन इंडिया के माध्यम से दिखाए जारियें दर्दनाक सड़क हादसा है तो आप तो जितने भी साथ ही जुने तस्वीरों को शेयर जरूर कर देना जो आटो में दो सवार आगे लिखा हुआ है जो प्रैवेट बस है और पुलिस के करमचारी भी पहुंचे हुए है और भीशन सड़क हादसा दर्दनाक सड़ हादसा हुआ है नर्वाना के पास आप जितने साथ ही जुने तस्वीरों को शेयर करते रहें है लेकिन तस्वीरों को शेयर जरूर करते रहें वो तस्वीरें आपको दिखाएंगे जो आटो है यह वो बस है और आप देख सकते हैं जो आटो के पीछे का हिस्सा है और खून से लखपत है यह आटो दो लोगों के इसमें मोथ हुए है दर्द सड़क हाथ सहा है और एक जो इलेक्ट्री कर्णी आटोउ है जो साएद सच्छा खेड़ा से नर्वाना की तरफ जा रही थी और ये बस भी χिसार से नर्वाना की तरफ आ रही ैंटी तो सच्छा खेड़ा गाहों के पास तो क्या गलती देखी जैसे गलती है तो यह पिछे से भी ओवर स्वीड में आ रहा था और जो बच्चे मतलब पेपर देने के लिए जा रहे थे अच्छ वो सवार थे इसमें हाँ वो काफी सारे सुवार थे उन्होंने क्या कर रखा दा आज तो सरकार ने फरी कर रखा पेपर ले कि लेकिन इस लड़कियों गवी प्रेशन के लड़कियों से भी इनिस लेकुन और जो पिपर देने बच्चे गए थे उन스ए बीकर लिया और उसके बाद यह बोला कि मैं सरकार में रहता हूं जो उखाडब लेना और जिसको मतलब फोटो लेनी है वीडियोग्रोफी करनी है जो करना कर लेना मैं सामने खड़ा होता हूँ अच्छा और मैं किसी से डिरने वाला नहीं है तो मतलब अपने उसमें चला रहा था ही तो बासा अपने उसमें रहम में बिल्कुल चला रहा था पीछे लड़कियों स कि अच्छा तो यह सार से आई है यह बस और नर्वाना जागे जो भी आग्गे थे वह अगली पसों में जाएंगे लेकिन इसमें से त्लकर नड़के थे उनको इन्हों ने उतार दिया तो क्या कुछ रफतार रही होगी जब यह आध्सा हुआ एक प्रोक्सिमेटली इसकी तोटा वाले किया है इसके निचे कि लड़का आया है उसकी स्पीड उससे सलो हुई है और दूसरे आगई है गाड़ी इसकी वज़ेश से अच्छा एक इस इसकी डाइट होई है एक तो गिर गया था लगने से वह तो तैर की निचे आगया एक लेडिस पिछे वाली सीट पे उस बच्छे की भी ऐसा लगता है कि बहुत रेयर चांस है कि वो बच पाएगा हमने उसको बंपी मगरा किया था चैस्ट में तो उसके ब्लेडिंग मगरा होई तो उसके बाद हम उसको सिप्ट किया उस्पटल में एम्बलोस सब्सक्राइब तो आप जितने साथ ही जुड़ें देख सकते हैं 200 मीटर दूर से इस आटो को जो घशीटते हुए बस चालक यहां तक लेकर आए और जिस प्रकार का व्यभार इन लोगों ने बताए बस में सवार थे और आज जो डी ग्रूप की परिक्षा उसका अंतिम दिन था आप सारे सवार थे तो यह सभी लोग इसमें सवार थे और 200 मीटर से लेकर आए बस चालक और और नर्वाना की ही साइद बस इसका नंबर भी आपको दिखाते हैं जो लापरवाही से चलाते हैं चार उन्तालिसी असी पचासी तो जो सिधे हिसार से नर्वाना आ रही थी और जो डी गुरूप की परिक्षा देकर विद्यार थी आये थी वो भी इसमें सवार थे उनके साथ भी गलत विवार किया गया है इस बसके चालक और परिक्षालक दोबारा बार बार यही कह रहा था कि मैं सरकार के अंदर ही रहता हूँ जिसको वीडियोग्राफी करनी है बाइट लेनी है जो कुछ भी करना है वो कर सकते हैं मैं किसी से डरने वाला नहीं हूँ और निच्छे उतरो मेरे पास पेपर है और किसी को फरीमें नहीं लेकर जाने वाला लडिक्यां से भी रोड वे आर करके लडिक्यां के उसमें निच्छे उता रहा है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं जब इस परकार के चालक वाहनों को लेकर गुजरते हैं तो सिर्फ बस में सवार यात्री ही नहीं सडक पर जो कोई भी व्यक्ति निकलता है और ऐसे वाहन चालकों के सामने आता है तो उनकी मौत की परवाये बिल्कुल नहीं करते तो क्या कुछ कहना आप तस्वीरों को शेयर जरूर करें ताकि जो भी लोग इसमें सवार थे उनके परीजनों तक भी सूचना पहुँचे और एक बच्चा है उसकी हालत भी गंभीर बताए जा रह यहां तक इस बस को लेकर आया है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी लापरवाही से ये चालक इस बस को चला रहा था और जो विद्यारती हैं जो डी ग्रूप की प्रिक्षा देने के लिए अपने घरों से बाट थे क्योंकि सरकार द्वारा इस साल फ्री जो है किरा प्राया उनका किया गया था बस विद्या दी गई थी सेंट्रों तक जाने के लिए वह देर राध तक भी जाएंगी और और इस परकार के खाथ से और किराय वसूलने की बात की गई लड़तियों को परिसान करने की बात और किस डीपो की एक बस है वो भी आप अंदाज लगा है नंबर आपको दिखा दिया गया है इस बस का नंबर है जो एक प्राइवेट बस है हालां कि सरकारी प्राइवेट सबी बसों को फ्री किया था जो विद्यार्थी से डी गुरूप का जो एक्जाम दे कर आज वापिस था जन तिन दिन था लेकिन यहां सच्चा खेड़ा और बदोवाला गाउं के पास एक मौके पर ही मौत हो चुकी है और बच्चे की हालत भी गंभीर बताए जा रही है जो मौके पर जो लोग मौजूद थे और जिन्होंने इस वर्ष्ट की रफ्तार देखी है अब हद्दर वेवार विद्यार्थियों के साथ भी किया गया है तो इस परकार के चालकों के इखल और जो भी इस बस का मालिक है उसने किया है क्योंकि सरकार ने सभी बसें जो है विद्यार्थियों को और जो भी प्रिक्षार्थी से उनके लिए लगाई थी लेकिन इस परकार के हाद से जो लापरवाही के कान हुए हैं और सरयाम पूरी बस को चेतावनी दी थी कि आपको जो करना है कर लो, जो उखाड़ना है, उखाड़ो वो किराया भी लेगा, अपनी मरची से चलेगा और अपनी जो रफ्तार है उसी में चलेगा, तो जिसका आप अंजाम देख सकते हैं, इस आटो में जो लोग सवार थे, दो सो मीटर तक घसीटते हुई इस आटो को यहां तक लेकर आया जिसके बाद दो लोगों की मोत एक महिला एक व्यक्ति और एक बच्चे की जो हालत गंभीर बताए जा रही है अंदाजा लगा सकते हैं जब दो सो मीटर दूर शे इस परकार किसी वाहन को घसीटा जाए संजु खान जी हमारे साथ जुड़े हैं सोनु चहल जी हमा के पर मौजूद हैं तो आप तफ्यूरों को शेयर दूरूर करें ताकि इस बस के चालक के खिलाफ कड़ी कारवाई हो सके जो इस परकार ला परवाही में आकर हाधसे को अंजाम देते हैं कहीं ना कहीं और जो ये प्राइवेट बस हैं वो अपनी रफ्तार से चलते हैं ज्यादा बड़ा हाधसा हो सकता था हालां कि बड़ा और दर्दनाक हाधसा ये हुआ है सचा खेड़ा और बद्वाला गाहों के पास जहां एक आटो को दो सो मीटर तक घसी इटते हुए ये ला परवाह बस चालक ले